आज हम आपको बताने जा रहे हैं करेला के बारे में जी हाँ दोस्तों करेले के जूस से होने वाले फायदे के बारे में जैसा कि सब जानते हैं कि करेला का स्वात कड़वा होता है आपको बता दे कि करेले को अंग्रेजी में विटर गार्ड कहते हैं ये एक चिकिसी ओशद ही है इसका इस्तमाल बहुत से दबायों में किया जाता है इसमें कई ओशद ही गुड होते हैं करेले में बिटामिन्स और एंटि-अक्सिडेंट मौजूद होते हैं रोजाना एक गलास करेले का जूस पीने से बहुत सी स्वास्त की समस्याएं दोर होती है। कच्छे करेले का जूस बहुत ही लावकारी होता है क्योंकि इसमें सभी जरूरी बिटामिल्स और एंटि ऑक्सीडेंट होती हैं जिसकी जरूरत हमारे शरीर को होती है। इसमें बिट बिटामिन B और विटामिन C पाया जाता है तो चलिए जानते हैं कि करेले जूस के फायदे क्या होते हैं करेले के पत्ते के जूस या करेले के जूस से मालिश करें करेले की चटनी पीस कर गठिया के सूजन पर लेप करें जल्द ही आराम मिलेगा अगर आपके त्वचा में जादा हो जाती है तब खुजली चलती है करेले के जूस चौथाई कफ और इतना ही पानी मिलाकर रोजाना दो बार पिए तथा करेले के जूस में दस बूंद लहसुन का जूस तथा चार चम्मस सरसों का तेल मिलाकर मालिस करें करेले के जूस इसी प्रकार पीने से घम और या फुनसिया ठीक हो जाती है यदि आप शराब पीने की अगली सुबह होने बाले हैंग ओभर से फरेशान है तो करेले के पास आपकी समस्या का भी समाधान है इसमें एंटी इंटॉक्सिकेशन गुण पाये जाती है जो शरीर से बिशाक्त पदार्थों को निकास द्वारा बाहर निकालता है साथ ही शराब द्वारा लीबर को पहुचाने वाली शती से भी बचाओ करता है हैंग ओवर जैसी समस्या से निपटने के लिए आपको करेले का जूस बहुत ही लाबकारी होगा साथ ही हैंग ओवर को कम करने के लिए आधा कप करेले का जूस पीकर साथ ही हैंग ओवर को कम करने के लिए आधा कप करेले का जूस आप पिये जिससे आपको हैंग ओवर की समस्या दूर हो जाएगी साथ ही यदि किसी को बवसीर है तो करेले के तीन चम्मच रस को एक गलास दूध में मिला कर प्रत दिन खाली पेट पिया जाना चाहिए सिर्फ एक माहे में ही असर दिखने लगेगा अगर आप इसे वाहरूप से ठीक करना चाहते हैं तो करेले की जड़ का पेश्ट बना कर उसे बवसीर प्रभाविति स्थान पर लगाना चाहिए आधा कप करेले का रस, चोथाई चम्मच, पिसी हुई सोंट, थोड़ा सा पानी मिला कर रोजाना सुबह शाम पीने से सूजन भी ठीक हो जाता है अगर छोटे बच्चों को, यानि 3-8 साल के बच्चों को आधा चम्मच करेले के जूस प्रत दिन पिलाया जाए तो बच्चों को लीबर ठीक रहता है, यानि लीबर से सम्मधित जो भी प्रॉब्लम होती है बच्चों में वो नहीं होती है और पेट से सम्मधित बिमारिया भी नहीं होती है, जैसे गैस या आपच्च अगर आप भी करेले का जूस का उप्योग नहीं करते हैं, तो आप भी अपने दिन चड़्या में करेले के जूस का सीवन करना शुरू कर दीजे क्योंकि करेले के जूस से आपको बहुत सारे फायदे मिलेगे साथ ही जो भी आपके शरीर के अंदर बिमारियां है वह करेले के जूस से दूर हो जाएंगी तो यदि आप बिमारियों को दूर रखना चाहते हैं आप खुश रहना चाहते हैं हस्ते और मुस्कुराते रहना चाहते हैं तो आपको अपने दिन चड़्या में करेली का जूस का सेबन जल्दी ही करना चाहिए क्योंकि इससे बहुत फायदा होता है क्यों है न्यूजडेस की रिपोर्ट